नवरात्रि में नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। दर्शकों, मैं आपको आज इस वीडियो में माँ दुर्गा जी के नौवें स्वरूप माँ सिद्धिदात्री के बारे में बताने वाला हूँ कि माँ सिद्धिदात्री से जुड़ी कथा क्या है, माँ सिद्धिदात्री को भोग में क्या अधिक पसंद है, उनको प्रसन्न करने का मंत्र क्या है, माँ सिद्धिदात्री की पूजा कौन से रंग के कपड़े पहनकर करें, माँ सिद्धिदात्री को कौन सा फूल चढ़ाएं। आप यह सब जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त हो सके। अब बात करते हैं माँ सिद्धिदात्री के बारे में। माँ दुर्गा जी की नवी शक्ति का नाम सिद्धिदात्री है। नवरात्रि के अंतिम दिन बुधवार को माँ के नौवें स्वरूप माँ सिद्धिदात्री की पूजा होगी। माता सभी प्रकार की सिद्धियों को देने वाली है। माँ सिद्धिदात्री को आराधना से अपार शक्ति और अतुलित सामर्थ्य की प्राप्ति होती है। मार्कंडेय पुराण के अनुसार अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, पराक्रम, ईश्वत्व और वसित्व ये आठ सिद्धियाँ होती हैं। ब्रह्म वैवर्त पुराण के श्री कृष्ण जन्म खंड में यह संख्या अठारह बताई गई है। इनके नाम इस प्रकार हैं: अणिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, महिमा, ईश्वत्व, वसत्व, सर्वकामा वसायता, सर्वज्ञत्व, दूरश्रवण, पराकाय प्रवेशन, वाक सिद्धि, कल्प वृक्षत्व, सृष्टि संहार करण सामर्थ्य, अमृतत्व, सर्व न्यायकत्व, सत्रहवीं भावना और अठारहवीं सिद्धि। माँ सिद्धिदात्री भक्तों और साधकों को ये सभी सिद्धियाँ प्रदान करने में समर्थ हैं। देवी पुराण के अनुसार भगवान शिव ने इनकी कृपा से ही इन सिद्धियों को प्राप्त किया था। इनकी अनुकंपा से ही भगवान शिव का आधा शरीर देवी का हुआ। इसी कारण वह लोक में अर्धनारीश्वर नाम से प्रसिद्ध हुए। माँ सिद्धिदात्री चार भुजाओं वाली हैं। इनका वाहन सिंह है। माता कमल पुष्प पर भी आसीन होती हैं। इनकी दाहिनी तरफ के नीचे वाले हाथ में शंख चक्र, ऊपर वाला हाथ में गदा और बाईं तरफ के नीचे वाले हाथ में शंख और ऊपर वाले हाथ में कमल पुष्प है। नवरात्र पूजन के नवे दिन माँ सिद्धिदात्री की उपासना की जाती है। इस दिन शास्त्रीय विधि विधान और पूर्ण निष्ठा के साथ साधना करने वाले साधक को सभी सिद्धियों की प्राप्ति हो जाती है। सृष्टि में कुछ भी उनके लिए अगम्य नहीं रह जाता। ब्रह्मांड पर पूर्ण विजय प्राप्त करने की सामर्थ्य उसमें आ जाती है। उनकी आराधना और अग्रसर हों। इनकी कृपा से अनंत दुख रूप संसार से निर्लिप्त रहकर सारे सुखों का भोग करता हुआ वह मोक्ष को प्राप्त कर सकता है। नव दुर्गाओं में माँ सिद्धिदात्री अंतिम हैं। अन्य आठ दुर्गाओं की पूजा उपासना शास्त्रीय विधि विधान के अनुसार करते हुए भक्त दुर्गा पूजा के नवे दिन इनकी उपासना में प्रवृत्त होते हैं। सिद्धिदात्री माँ की उपासना पूर्ण कर लेने के बाद भक्तों और साधकों की लौकिक पारलौकिक सभी प्रकार की कामनाओं की पूर्ति हो जाती है। माँ सिद्धिदात्री का मंत्र, या देवी सर्वभूतेषु माँ सिद्धिदात्री रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। पुनः दोहराता हूँ, या देवी सर्वभूतेषु माँ सिद्धिदात्री रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। शास्त्रों में गायत्री मंत्र को बेहद शक्तिशाली बताया गया है। यही नहीं, इसे महामंत्र भी कहा गया है। दर्शकों, गायत्री मंत्र को सार्वजनिक रूप से किसी मायक पर या सार्वजनिक स्थान पर नहीं बोलना चाहिए, ऐसा संतों का मत है। क्यों है कि जो गायत्री मंत्र है वह मंत्रों का राजा है। सभी मंत्रों की उत्पत्ति गायत्री के गर्भ से ही हुई है। जो चीज़ कीमती होती है उसे हम तिजोरी में छिपा करके रखते हैं, इसीलिए गायत्री को एक प्रकार से छिपा के रखा हुआ है। यह बोला नहीं जाता है सार्वजनिक रूप से, इसे गुप्त रूप से रखा जाता है। तो आपको गायत्री मंत्र जरूर याद होगा, उसकी आप ग्यारह माला करें तो आपको पूर्ण रूप से सिद्धि प्राप्ति हो जाएगी। नवरात्रि के समय में माँ सिद्धिदात्री का भोग मौसमी फल, चना, पूड़ी, खीर, नारियल और हलवा अति प्रिय है। माँ सिद्धिदात्री को पूजा में कमल पुष्प चढ़ाया जाता है। माँ सिद्धिदात्री की पूजा बैंगनी या जामुनी रंग का वस्त्र पहनकर की, की जाती है। दर्शकों, आपको हमारी यह कथा सिद्धिदात्री से जुड़ी कैसी लगी, आप ज़रूर एक सकारात्मक कमेंट करके हमारा मनोबल बढ़ाएं, उत्साहवर्धन करें, जिससे कि हम आगे भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके सामने प्रस्तुत करते रहें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप अपने परिवारजनों को, अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। राधे राधे, जय श्री राधे। मैं विदा लेता हूँ।